तो वंदे मातरम एवरीवन। आज हम लर्न करेंगे चैप्टर नंबर थ्री जिसका नाम है developmental journey of seed. Okay, जो सीड होता है यानी कि जो बीज होता है उसकी डेवलपमेंटल जर्नी क्या होती है। तो सबसे पहले तो हमें ये समझना है कि क्या सीड लिविंग थिंग्स है, अगर वो डेवलप होता है तो वो क्या बनता है। अगर वो लिविंग थिंग्स है तो ही वो डेवलप हो सकता है ना। हमने लिविंग थिंग्स और नॉन लिविंग थिंग्स का पोर्शन कई बार आप लोगों ने लर्न किया होगा, जिसमें लिविंग थिंग्स जो होते हैं ना वो बड़े होते हैं, उसका कोई बेबी पार्ट होता है, फिर से वो बड़े होते हैं और उसका कोई बेबी पार्ट्स होता है। जैसे कि इंसान बड़ा होता है, फिर उसके बच्चे होते हैं, वो बड़े होते हैं, उसके बच्चे होते हैं, वो बड़े होते हैं। ओके, इस तरह से उसकी जर्नी चलती है। एनिमल्स होते हैं, बर्ड्स होते हैं, उसमें भी इसी तरीके से होता है। तो जो ट्रीज होते हैं ना वो भी लिविंग थिंग्स में ही आता है, वो भी सजीव है। ट्रीज होता है, पहले तो वो एक छोटा सा सीड होता है, धीरे धीरे वो एक पौधा बनता है, उसके बाद उसमें ट्री बनता है, उसके बाद उसके ऊपर फ्रूट्स आते हैं, फ्रूट्स में से जो सीड फिर से सीड निकलता है और वो सीड हम फिर से ग्रो करते हैं। तो हुआ ना, उसकी भी जर्नी हुई है ना। लेकिन इस जर्नी, ये जर्नी कैसे होती है, उसके लिए क्या ज़रूरी होता है और सीड्स के कितने टाइप्स होते हैं, वो इस चैप्टर में हम लर्न करेंगे। यहाँ पे बहुत सारी प्रैक्टिकल एक्टिविटीज़ है जो आप घर पे बैठ के कर सकते हो। ओके, और उसमें आपको बड़ा ही मज़ा आएगा। तो आप ये चैप्टर अच्छे से लर्न करो मेरे साथ। ओके, और सारे जो क्वेश्चन आंसर एक्टिविटीज़ है वो आपको इसमें कंप्लीट कर लेनी है साथ में। तो पहले यहाँ पे दिया है ऑब्जर्वेशन, तो हम एक ऑब्जर्वेशन करेंगे। ऑब्जर्वेशन में हम यहाँ पे फोर पिक्चर्स दिए हैं। तो फोर पिक्चर्स में यहाँ पे कोई सोया हुआ है। हमें फोर पिक्चर्स में क्या दिखाई दे रहा है, देखो यहाँ पे पहले तो सन है, ये लैंड है और लैंड के नीचे कोई सोया हुआ है, मस्त रेस्ट कर रहा है। देखो है कोई टेंशन इसे नहीं, पढ़ना नहीं, खाना पीना कुछ नहीं, वो मस्त सोया हुआ है। क्यों? क्योंकि उसको एनर्जी मिल रही है। कहाँ से? सनलाइट में से। दूसरा उसको क्या मिल रहा है? एयर मिल रही है। और ये है क्या? ये है छोटा सा सीड, ये है छोटा सा एक बीज, और वो धीरे धीरे लैंड के नीचे अभी है, यानी कि उसको सो किया हुआ है, वो अभी बोया हुआ है, वो भी लैंड के नीचे है, अभी वो ग्रो नहीं हुआ है। सेकंड पिक्चर में अभी यहाँ पे क्या है, ये देखो मून। ओके, अभी ये मून है, रात में उसको फ्रेश एयर मिल रही है और वो धीरे धीरे देखो यहाँ पे सोया हुआ था और ये हुआ थोड़ा सा वो ग्रो हुआ है, यानी कि वो थोड़ा सा लैंड के बाहर आया हुआ है और ग्रो हुआ है। अभी थर्ड है यहाँ पे, पहले तो आप देखो रेनी सीजन चल रही है। चलो भाई हम कैसे बारिश में नहाने जाते हैं ना, तो ये भी नहा रहा है, देखो दो हाथ खड़े करके इतना एंजॉय कर रहा है।
वो क्यों एंजॉय कर रहा है पता है? क्योंकि उसको हमें जैसे ग्रो होने के लिए फूड चाहिए, कपड़े चाहिए, खा एयर चाहिए, वाटर चाहिए, राइट। हमें हमारी लाइफ जीने के लिए बहुत सारे थिंग्स की ज़रूरत है, बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत है। उसी तरह से ये जो सीड्स होते हैं ना, उसको ट्री बनने के लिए तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है, सनलाइट, एयर एंड वाटर। तो अभी उसको वाटर मिला, वाटर मिला तो ये इतना बड़ा हुआ था, अभी उसमें से छोटा सा एक लीव्स निकला हुआ है, एक टहनी निकली हुई डाली, देखो छोटी सी एक ब्रांच उसमें से ग्रो हुई है, यानी कि सीड धीरे धीरे ग्रो हुआ है। अरे बाप रे, यहाँ पे तो देखो चमत्कार हो गया, छोटी सी टहनी में से बड़ा सा ट्री बन गया। क्यों? क्योंकि उसको दिन में सनलाइट मिलती है, रात को एयर मिलती है और रेनी सीजन में उसको क्या मिलता है? पानी मिलता है। यहाँ पे बहुत सारा ग्रास भी आ चुका है और यहाँ पे ये जो बड़ा सा ट्री बन चुका है। तो ये तो हमने चलो भाई जर्नी तो देख ली, जर्नी देख ली, अभी हमें इसको लिखना है जो कि हमें क्वेश्चन आंसर्स में दिया है। ओके, अब हम कंप्लीट करेंगे क्वेश्चन आंसर्स। अभी अगर आपके हैंडराइटिंग्स बड़े हो तो आप यहाँ पे एक लाइन ऐसे खींच खींच सकते हो, यहाँ पे भी एक लाइन खींच सकते हो, लेकिन हमारे क्वेश्चन आंसर्स बहुत छोटे, एक्स्ट्रा लाइन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Okay, what do you see in the first picture? आपने फर्स्ट पिक्चर में क्या देखा? फर्स्ट पिक्चर में हमने ऐसा देखा था कि एक जो सीड था वो रेस्ट कर रहा था ज़मीन के नीचे। A seed is seen resting below the land. जो सी है वो रेस्ट कर रहा है लैंड के नीचे, otherwise below the land, below the garden. What is seen in the second picture? Second picture में हमने क्या देखा? तो भाई मून जो था उसकी मदद से रात में उसको क्या मिली? एयर मिली एकदम फ्रेश और वो ग्रो हो चुका था। The seed below the land is getting ready to grow. Seed जो है वो ग्रो होने के लिए रेडी हो चुका है, वो बाहर आ चुका है। थर्ड पिक्चर में हमने क्या देखा? Which season in the third picture? Third picture में कौन सी सीजन थी? In the third picture rainy season is shown. हमें कौन सी सीजन दिखी? Rainy season. अभी हमारा फोर्थ वाला क्वेश्चन है, what do you see in the fourth picture? हमने फोर्थ पिक्चर में क्या देखा? तो हमने बहुत सारा ग्रास देखा और ट्री देखा। पहले तो एक जो छोटा सा सीड था ना, वो एक लार्ज ट्री बना हुआ है और उसके आजू बाजू में ग्रास ग्रो हो चुका है। ओके, तो आंसर आएगा the seed has become a large tree and grass is growing around the tree. Okay, ये आंसर थोड़ा सा बड़ा है तो लेकिन हमारे पास इनफ स्पेस है। Okay, the seed has become a large tree, seed जो है वो बड़ा ट्री हो चुका है and grass is growing around the tree. Okay, next page पे चलते हैं।
अभी नेक्स्ट पेज पे 22 नंबर के पेज पे यहाँ पे एक रीड का पोर्शन है जिसमें एक एक्टिविटी है, तो वो एक्टिविटी अभी आप घर पे कर सकते हो, ऐसी है। ओके, इसमें सारे जो इक्विपमेंट्स है, सारे सामान है वो आपको घर से मिल जाएगा। Collect seeds of different kinds. अभी डिफरेंट डिफरेंट काइंड्स के जो सीड्स होते हैं ना उसको कलेक्ट करना है। Collect seeds like bean, green gram, pigeon peas, gram, wheat and maize. इस तरीके से सारे सीड्स आपको कलेक्ट करने हैं। Put all the kinds of seeds together in a bag and then divide children in three groups. Okay, इस सारे जो सीड्स है ना उसको आपको एकदम मिक्स कर लेने हैं और एक साथ एक बैग में ले लेने हैं और चिल्ड्रन को थ्री ग्रुप्स में डिवाइड करने हैं। लेकिन but now you are at your home, so you can divide like with your brother, with your sister, like your parents, with your parents. ये एक्टिविटी आप अपने पेरेंट्स के साथ भी कर सकते हो। Okay, then distribute a handful of seed among each group. अभी आपको इसमें से ये भी सारे सीड मिक्स हो चुके हैं, तो ये सीड है ना उसको आपको सब सब में डिवाइड कर देना है। Perform the following experiments on seed and then write conclusion. अभी जो नीचे हमें एक्टिविटी दी है उसको भी कंप्लीट करना है और उसका कंक्लूजन हमें नीचे बॉक्स में लिखना है। तो इसके पहले हम एक्टिविटी देख लेते हैं। Break each different kinds of seeds with a stone. अभी स्टोन की मदद से ना, पत्थर की मदद से इस सीड्स को तोड़ देना है। Put aside the seeds which have broken into two equal half. अभी आपके पास जो सीड्स है ना उसमें से कुछ सीड्स ऐसे हैं जिसके दो इक्वल हाफ्स में आधे आधे उसके दाने हो जाएँगे। एक जो दाना होगा ना उसमें उसके दो पार्ट हो जाएँगे। ओके, तो उसको साइड में रख लेना है। Separate the seeds which have got into powder from while breaking. अभी जब आप उसको, जो सीड को आप तोड़ रहे हो, तोड़ते समय वो एक पाउडर बन गया है या तो फिर वो इक्वल हाफ में डिवाइड नहीं हुआ है, ओके, तो उसको आपको अलग कर लेना है। यानी कि सारे सीड्स के हमें दो पार्ट बनाने हैं, जो टू इक्वल हाफ में हो चुका है और जो पाउडर के फॉर्मेशन में है। Finally rub all the seeds that have broken in equal half और got into powder on a piece of paper. अभी एक पेपर लेना है और पेपर के ऊपर ये जो दोनों सीड्स होते हैं ना, दोनों टाइप्स के, उसको रब करना है। तो आपने रब किया तो अपने पेपर के ऊपर क्या इफ़ेक्ट्स देखी वो भी आपको देखनी है। ओके, कि पेपर ऑयली हुआ है या नहीं हुआ है, हल्का सा ऑयली हुआ होगा, वो हल्का सा ऑयली हुआ है या नहीं हुआ है वो आपको देखना है। और अभी हम आते हैं मेन पॉइंट के ऊपर, थिंक एंड राइट का पोर्शन है यहाँ पे, वो देखते हैं। ओके, तो चलो, पहला है seeds with two equal halves. अब ये जो सीड्स है जिसके दो इक्वल पोर्शन बन चुके हैं, दो इक्वल हाफ्स हो चुके हैं, वो होंगे like beans, green gram, peas and gram. ये जो है ना उसके दो इक्वल पार्ट्स हो जाएंगे, लेकिन ये है क्या? ओके, तो seeds having a broken into two equal halves but leaving no oily marks on a paper during rubbing are called pulses. Okay, तो ये जो सीड्स है उसको टू इक्वल हाफ में जब हम तोड़ते हैं तो वो टू इक्वल हाफ में डिवाइड हो चुका है और पेपर के ऊपर ज़रा सा भी ऑयली मार्क्स नहीं बनाते हैं तो उसको हम क्या बोलेंगे? पल्सेस। ओके, अभी है second portion, seeds which have been broken into pieces और टर्न इनटू पाउडर। अभी जो सीड्स जिसको हम स्टोन की मदद से तोड़ रहे थे तो वो छोटे छोटे पीसेस बने या तो फिर पाउडर बना, तो वो है wheat, maize, millet and jowar. Okay, लेकिन ये है क्या तो वो भी हम देखते हैं। The seed which turn into broken pieces और पाउडर are called और नोन एज सीरियल्स। सीरियल्स जो कि आप टीवी में देखते हो, है ना? नहीं भाई वो नहीं, ये तो खाने की है। सीरियल्स यानी कि अनाज, ग्रेन्स, जिसका आटा बनता है। ओके, और इससे क्या बनता है? इसकी सब्जी बनती है, आपको शायद अच्छी लगती होगी। मूंग, मूंग की सब्जी है, चने हैं, छोले चने हैं, ये सब है हमारे पल्सेस, जिसको आप आपकी मदर रनिंग लैंग्वेज में कठोड़ जैसे कि बोलते हैं, राइट? तो वो है हमारे पल्सेस जो कि टू इक्वल हाउस में डिवाइड होते हैं और उसमें से ज़रा सा भी ऑयल नहीं निकलता है और वो खाने के लिए, बॉडी में प्रोटीन के लिए, कैल्शियम के लिए बहुत ही अच्छे रहते हैं। और ये है सीरियल्स यानी कि अनाज, जो कि हमारी बॉडी को कार्बोहाइड्रेट और एनर्जी प्रोवाइड करता है। सीरियल्स यानी कि अनाज जिसका हम आटा बनाते हैं। ओके, तो यहाँ पे है तीसरा पार्ट हम देखते हैं, पीसेस और powder of seeds leaving oily spots on paper during the rubbing. अभी हम जो इसको, जो सीड को काटते हैं वो उसको रब करते हैं और वो पेपर को थोड़ा सा ऑयली बना देता है, ऑयली मार्क्स हो जाते हैं पेपर पे, तो वो है mustard, sesame, groundnut and castor. लेकिन ये है क्या? The seeds releasing oil while making, while breaking into piece or making paste or powder are known as the oil seeds. ये है ऑयल सीड्स। हम जो खाने में रिफाइंड ऑयल यूज़ करते हैं ना, खाने का ऑयल, ओके, बालों में लगाने का नहीं है बच्चा, खाने का ऑयल आपको कंसिडर करना है यहाँ पे। खाने का ऑयल जो हम यूज़ करते हैं ना, तो वो सारे किस तरीके से निकलते हैं कि हमारे पास सीड्स होते हैं, उसको क्रश करते हैं, उसके बाद उसमें से जो ऑयल निकलता है उसको फिर रिफाइन करते हैं और खाने लायक बनाते हैं, और वो है खाने का ऑयल, और उसको हम बोलते हैं ऑयल सीड्स। ओके, तो अभी ये एक्टिविटी आप कर सकते हो। और जो ग्राउंड नट्स होते हैं ना, ग्राउंड नट्स, अगर आप ये एक्टिविटी करना घर पे चाहो तो ग्राउंड नट्स को आपको मिक्सचर में डाल देना है, मिक्सचर में डाल को उसको, उसको क्रश करना है, उसको आप जितना क्रश करोगे ना उतना वो थोड़ा सा हल्का सा आपको ऑयली फील होगा। आप देखना अपने हाथों में, फिर उसको रब करना, आपके हाथ ऑयली हो जाएंगे। ग्राउंड नट में से ऑयल निकलता है। ये बहुत सारे ऑयल सीड्स है हमारे पास अवेलेबल जिसका हम ऑयल यूज़ करते हैं खाने में। ओके, आगे हम देखते हैं आगे का जो पोर्शन है पेज नंबर 23 पे, make a list of seeds. Seeds का एक लिस्ट बनाना है। Write the name of seeds which you have seen और you know other than the seeds mention on page number 22। आपको एक सीड का एक लिस्ट बनाना है जिसमें यहाँ पे आपको दो बॉक्स दिखाई दिए होंगे, सीड्स से you you have seen and seeds that you have not seen. Okay, seeds जो आपने कभी देखे हैं उसको खाए हैं, और दूसरा कि आपने जो कभी देखे ही नहीं है उस तरीके के सीड। ओके, या तो फिर पेज नंबर 22 पे हमें बहुत सारे सीड्स के नेम दिए हैं, उसमें से आपने कोई देखे नहीं होंगे तो उसके नाम आप लिख सकते हो। तो मैंने यहाँ पे लिखा है paddy, maize, millet, wheat, peas, beans. ये सारे सीड्स मैंने देखे। इसमें ऐसा नहीं है कि कोई पल्सीस है, कौन सीरियल्स है, कौन ऑयल सीड्स है। सारे सीड्स जो आपने देखे हैं वो कोई भी टाइप के हो आपको यहाँ पे लिखने हैं। आप दूसरे सीड्स भी इसमें इंक्लूड कर सकते हो और लिख सकते हो। और यहाँ पे seeds that you have not seen उसमें है लेंटिल, पिजन पीस, jowar, mustard, castor, kidney beans. Okay, तो ये सारे लेंटिल का मीनिंग होता है मसूर दाल। ओके, तो ये, ये सारे सीड्स जो नहीं देखे वो मैंने यहाँ पे लिखे। आपको इसमें और इंक्लूड करने या फिर इसकी जगह पे कोई और लिखना है तो आप लिख सकते हो। ओके, लास्ट में है classify the seeds in the table given below. अभी ऊपर जो हमने सारे लिखे हैं ना, जो नेम जो हमने देखे और नहीं देखे, उसको यहाँ पे क्लासीफाई करना है कि कौन सा हमारा ग्रेन से, सीरियल से, कौन सा पल्सी से और कौन सा ऑयल सीड से। तो वीट, राइस एंड माइलेट है वो है cereals, green gram, kidney beans and peas है वो है pulses and castor, mustard and sesame है ऑयल सीड। अगर आप ऊपर लिखे हुए यहाँ पे डिवाइड कर लोगे तो भी चलेगा, और यहाँ पे एक्स्ट्रा आप लिखना चाहो तो वो भी आप लिख सकते हो। ओके, नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। अभी यहाँ पे हमें राइट में कुछ फिर से एक एक्टिविटी करनी है। Seed split into two equal halves after breaking and seeds convert into many small pieces और पाउडर फ्रॉम आफ्टर ब्रेकिंग। अभी यहाँ पे जो सीड्स का दो पार्ट्स होता है, इक्वल हाफ्स होता है, वो यहाँ पे लिखना है, और जो सीड्स में से पाउडर बनता है या तो फिर छोटे छोटे टुकड़ों में वो डिवाइड होता है वो हमें लिखना है। तो अभी देखो यहाँ पे लिखना है कि मैंने यहाँ पे कुछ नेम लिखे हैं, आपको भी दूसरे नेम फाइंड आउट करके लिखने। अभी ऐसा नहीं कि जो कोई भी सीड आप देख सकते हो, आप कोई भी फ्रूट्स या फिर कोई भी वेजिटेबल्स देखोगे तो उसको कट करोगे तो इसमें कहीं ना कहीं सीड निकलता है। एप्पल का बीच में से सीड निकलता है, चीकू का निकलता है, मैंगो का सीड निकलता है। ओके, फिर वेजिटेबल्स में आप देखते हो तो लौकी है, लुफा यानी कि जो रिब गार्डन बोलते हैं, तोरी, ओके, तूरिया जिसको आप सिंपल लैंग्वेज में बोलते हो, तो उसमें से सीड्स निकलता है, तो उस पर भी आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हो, राइट। तो जो कुछ भी आप फ्रूट्स वेजिटेबल्स खाते हो ना, उसके सीड्स को आप देख सकते हो और उसका उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट कर सकते हो कि ये टू इक्वल हाफ्स में डिवाइड होता है या नहीं होता है। तो मैंने यहाँ पे पहले जो टू इक्वल हाफ में डिवाइड हो सकते हैं वैसे लिखा है green gram, gram, kidney beans and soybean. बाकी के चार नेम आपको खुद से फाइंड आउट करके लिखने हैं। और यहाँ पे जो पाउडर बनता है जिसका अदरवाइज जो छोटे छोटे पीसेस में डिवाइड होता है वो है मिलेट, मेज, व्हीट एंड ज्वार। बाकी के चार आपको फाइंड आउट करके लिखने हैं, ओके। और यहाँ पे नेक्स्ट ब्लू बॉक्स में आपके आ, कुछ लिखा है यहाँ पे, seeds which can split into two equal halves are known as a dicot seeds. Okay, जो सीड्स होते हैं जो टू इक्वल हाफ में डिवाइड होते हैं उसको हम बोलेंगे डिकोट सीड्स। डिकोट यानी कि द्विदल, द्विदल, द्वि यानी कि दो, ओके, द्विदल जो टू पार्ट्स बनाते हैं वो है dicot seeds. Seeds which can not be split into two equal halves are known as monocot seed. Okay, monocot seed यानी कि एक दलीय सीड्स जिसका कोई पार्ट्स नहीं बनता है लेकिन वो टूट जाता है या तो फिर उसमें से पाउडर बनता है, ओके। तो ये डिकॉट एंड मोनकॉट की डेफिनेशन, द्विदल और एकदल की डेफिनेशन। फिर राइट में कुछ यहाँ पे लिखना है, wheat, pigeon peas, mustard, ridge gourd, bajra, maize, rice etcetera etcetera. बहुत सारे सीड्स के नेम यहाँ पे दिए हैं जिसमें जो मोनकॉट सीड्स है और डिकॉट सीड्स है। पहला है जिसके दो इक्वल हाफ नहीं बनते हैं वो है मोनकॉट सीड, और दूसरा है जिसके दो इक्वल हाफ बनते हैं डिकॉट्स, वो है ये वो यहाँ पे लिखना है। तो ये सारा डिस्ट्रीब्यूशन आपको यहाँ पे खुद से कर लेना है, ये आपके लिए एक्टिविटी है, ओके। दूसरे कोई भी सीड्स आप लिखना चाहो जो मोनकॉट एंड डिकॉट है तो वो आप यहाँ पे इंक्लूड कर सकते हो। अभी हम नेक्स्ट पेज पे जाएंगे। अभी यहाँ पे एक एक्टिविटी है, ओके, जो आप अपने घर पे कर सकते हो। Take a two three monocot and dicot seeds. अभी आपको कोई भी सीड्स लेना है जो मोनकोट हो या डिकॉट हो, लेकिन दो तीन ले लेना है। Sow the seeds in a tea cup, plastic bag और open space around your house और स्कूल। अभी इसको सो करना है, sow S O W, sow यानी कि उसकी सोइंग करना, उसको बोना ज़मीन में। पहले तो मिट्टी निकाल के गड्ढा बनाना है, उसमें सीड को रखना है। वो टी कप में आप उसको सो करो, प्लास्टिक बैग में सो करो, या तो फिर जो ग्राउंड एरिया है उसमें उसको सो करो। उसके बाद आपके पास कोई पोट होता है जिसके ऊपर आपने कुछ तुलसी का पौधा उगाया हुआ है, घर में आप लगाते हो, तो वहाँ पे भी आप उसको सो कर सकते हो, ओके। और ओपन ग्राउंड एरिया है आपके पास तो आप वहाँ पे भी उसको सो करते कर सकते हो, लेकिन वो मिट्टी होनी चाहिए जो फार्मिंग में चलती है, वो मिट्टी आपके पास होनी चाहिए। आप मिट्टी में पहले सारी सोइल क्लियर सोइल में उसको आपको शो करना है।
उसके बाद पूरी मिट्टी उसके ऊपर फिर से डाल देनी है और उसको अच्छे से पानी देना है। See that they are expose to sunlight okay और उसके ऊपर सनलाइट आपको मिले उस तरीके से आपको रखना है। वाटर the plants timely, उसको वाटर भी टाइम टू टाइम देना है। ऑब्जर्व देम डेली और उसको डेली ऑब्जर्व करना है ओके। तो पहले तो आपको कुछ सीड्स लेने हैं, उसके बाद उसको सोइंग करना है, उसको बोना है, और आप कहीं भी उसको बो सकते हो। उसके बाद उसको सनलाइट मिले इस तरीके से वहाँ पे रखना है। पानी आपको रोज़ देना है और एयर तो वाटर एटमॉस्फेयर में होती है तो वो तो उसके ऑटोमेटिकली मिल ही जाएगी ओके। उसके बाद उसको डेली ऑब्जर्व करना है। ये एक्टिविटी स्पेशली आपके लिए है, प्रैक्टिकली जैसे जैसे आप इसको देखते हो वैसे वैसे इसके आंसर आपको फिलअप करने हैं। तो आज से आप ये एक्टिविटी शुरू कर दो, बहुत ही मज़ा आएगा और आपको नया भी लगेगा क्योंकि आपने आज से पहले शायद कभी ट्री प्लांटिंग की हो या ना की हो ओके। कुछ ग्रो किया हुआ ना किया हो, अदरवाइज कुछ पर्सनली देखा हो या ना देखा हो, आप इसमें देख सकते हो। Write the names of seeds which have sprouted the first. पहले कौन सा सीड बाहर निकलता है ना, उसका नेम आपको यहाँ पे लिखना है ओके। जैसे जैसे आप देखोगे, डेली चेकिंग करोगे तो वैसे वैसे आपको पता चलेगा कि कौन सा सीड है जो पहले ग्रो होता है। Which seed have grown by the fifth day, पांचवें दिन कौन सा सीड ग्रो होता है, यानी कि पाँच दिन तक ज़मीन में रहा और उसके बाद कौन सा सीड बाहर आया वो आपको यहाँ पे लिखना है। Which seed has grown the tallest, कौन सा सबसे लंबा है ओके। ये जो सीड ग्रो हो जाएगा धीरे धीरे एक बार बाहर आ जाएगा तो उसके बाद वो जल्दी से ग्रो होने लगता है। तो सबसे लंबा कौन सा है, आपने जो कुछ भी ग्रो किया है उसमें सबसे टॉलेस्ट सीड कौन सा है वो यहाँ पे लिखना है ओके। लास्ट वाला हमारा क्वेश्चन है, which seeds were the first sprouted bearing two halves. अभी यानी कि सबसे पहले दो पत्तियों को उगाने वाला सीड्स कौन सा है। अभी आपको अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग, आप मैक्सिमम तीन या चार ले सकते हो, लेकिन उन सबके टाइप्स अलग-अलग होने चाहिए, मोनकोट और डिकोट होने चाहिए ओके। और उसको आपको ग्रो करना है और इसके हिसाब से जैसे जैसे वो ग्रो होते हैं वैसे वैसे आपको ये क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट करते जाते हैं। आप आज से कुछ ना कुछ बोना शुरू कर दो और आपको एक्टिविटी में भी बड़ा मज़ा आएगा ओके। आगे देखते हैं, Draw the picture and filling on color them. Draw the picture of germinating seed. Germinating seeds यहाँ पे आपको ड्रॉ करना है। मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया है, आपको उसमें कलर भी करना है ओके। तो इसको ड्रॉ कैसे करना है, तो सबसे पहले यहाँ पे सॉइल बना लेनी है। तो एक साथ सबसे यहाँ पे आप बना लेंगे यहाँ तक की सॉइल। उसके बाद यहाँ पे आपको छोटा सा सीड ड्रॉ करना है ओके। सेकंड पिक्चर में आपको उसको थोड़ा बड़ा ड्रॉ करना है और उसमें से कुछ निकला हुआ हो, अंकुरित हुआ हो, इस तरीके से आपको ड्रॉ करना है। थर्ड पिक्चर में फिर से भी एक सीड ड्रॉ करना है, उसमें से दो इस तरीके से आपको ड्रॉ करने हैं, यानी कि जिस उसको ग्रो करता हुआ आपको दिखाना है।
फोर्थ पिक्चर में यहाँ पे उसकी रूट्स आ गई है, उसके बाद वो सोल के बाहर ज़मीन में निकला और उसका एक लीव्स आ गया है, यानी कि वो ग्रो अप होने के लिए रेडी हो चुका है, ऐसा ड्रॉ करना है। उसके बाद यहाँ पे लास्ट में सोइल बनानी है, उसका रूट्स, उसके बाद वो धीरे धीरे ग्रो हुआ है, यहाँ पे बहुत सारे उसके लीव्स आ गए। ओके, तो ये थी ट्रीज़ की एक पूरी जर्नी और इस तरीके से आपको इसे ड्रॉ करना है और साथ ही साथ इसमें कलर भी कंप्लीट करना है। ओके, नीचे है ऑब्जर्वेशन, अभी ऑब्जर्वेशन में कुछ दिया है और डिस्कस करना है। देखो अभी ये सोइल है, सोइल में यहाँ पे एक छोटा सा बीज है, थोड़े दिन बाद वो बीज बड़ा होता है, उसके थोड़े दिन बाद यहाँ पे उसके रूट्स निकल आते हैं, उसके बाद यहाँ पे दो लीव्स आए, उसके थोड़े दिन बाद तीन लीव्स आए, उसके बाद पांच लीव्स आए, उसके बाद one two three four five six seven eight leaves आ गए। चलो धीरे धीरे वो बड़ा हो रहा है। ओके, तो यानी कि जैसे जैसे आप सीड ग्रो करते हो तो एक सीड में से बहुत बड़ा ट्री ग्रो हो सकता है, लेकिन उसके लिए उसको अफोर्डेबल सॉइल चाहिए, उसको सूटेबल सॉइल सॉइल चाहिए जो कि एकदम फर्टाइल हो, और साथ ही साथ उसको कंपलसरी पानी भी चाहिए कंटिन्यूसली, सनलाइट और वाटर भी, एयर भी चाहिए। नीचे भी आप देख सकते हो, देखो यहाँ पे इस तरीके से ये छोटा सा सीड है, धीरे धीरे बड़ा हुआ, धीरे धीरे अंदर बड़ा हुआ, उसके बाद उसके दो लीव्स आए, उसके बाद बहुत सारे लीव्स आ गए। देखो ये है उसकी जर्नी। ओके, और इसमें से एक बड़ा सा ट्री बनेगा, उसमें से एक फ्रूट आएगा, फ्रूट में से फिर से सीड आएगा, सीड फिर से यहाँ पे ज़मीन में आ जाएगा, और उसको फिर से सोइंग कर देंगे, है ना। तो ये थी जर्नी एक सीड की। एक ट्री होता है वो बहुत सारे सीड्स को ग्रो कर सकता है और जो बहुत सारे सीड्स होते हैं उसमें फिर से बहुत सारे ट्री ग्रो हो हो सकते हैं। ओके, और इन्वायरमेंट को क्लीन करने के लिए हमारे पास ग्रीनरी होना ज़रूरी है। अभी लास्ट में है थिंक एंड से का portion. What if a mango fruit develop on a climber of gourd. अभी लौकी, लौकी जो होती है वो क्लाइंबर है, जो वेला होता है ना उसके ऊपर वो होती है, वो ट्री प्लांट के ऊपर नहीं होती है, पौधों के ऊपर नहीं होती है, वो होती है क्लाइंबर के ऊपर। तो क्या होता अगर मैंगो फ्रूट जो है वो गार्ड की क्लाइंबर के ऊपर ग्रो होने लगता है, तो लोग ना मैंगो फ्रूट का ट्री नहीं बनाएंगे, उसका क्लाइंबर बनाएंगे और गार्ड के क्लाइंबर के साथ उसको बो देंगे। और बाद में क्या होगा कि उसका जो मैंगो फ्रूट का जो बड़ा सा बाग होता है ना, बगीचा, आम का बगीचा होता है, वहाँ पे बहुत सारे मैंगो ट्रीज़ होते हैं, फिर सीज़न में वहाँ पे आम आते हैं, फिर उसको सेल करते हैं। ओके, तो क्या होगा कि ये जो क्लाइंबर ऑफ गार्ड होगा ना, गार्ड का एक क्लाइंबर होगा, तो उसकी प्राइस भी बढ़ जाएगी, प्लस लोग इसका फार्मिंग करना शुरू कर देंगे, क्योंकि मैंगो की मार्केट में तो बहुत डिमांड है और सबको पसंद भी है। देखो अभी मुंह में पानी आ गया होगा, देखो देखो सब कैसे स्माइल कर रहे हैं ना, मैंगो की याद आ गई ना।
ओके, सेकंड है if there were no seeds in the world, अगर सीड होते ही नहीं तो क्या होता? सीड्स नहीं होते तो ट्री नहीं होता, ट्री नहीं होते तो सीड्स नहीं होता। अरे भाई ये कैसा मजाक है? ये मजाक नहीं है, रियलिटी है। सीड्स नहीं होते तो हमारे पास ट्रीज नहीं होते, क्योंकि सीड्स में से तो ट्री बनते हैं। तो भाई सीड्स, ट्री में से सीड्स कहाँ से आते हैं? तो ट्री के ऊपर फ्रूट्स आते हैं, फ्रूट्स के अंदर से निकलते हैं सीड्स और उसमें से फिर से बनते हैं ट्री। तो दोनों एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेड है। ये दोनों नहीं होते तो हमारे पास खाना नहीं होता और हम भी नहीं होते। खाना नहीं होता तो ज़िंदा कैसे रह सकते हैं? खाली पानी पी के तो कितने दिन ज़िंदा रहेंगे? तो सीड्स के बिना वर्ल्ड को इमेजिन करना बहुत ही मुश्किल है। अभी यहाँ पे एक एक्टिविटी है, keep the seeds of wheat and cotton together in a piece of paper, sow them in a pot और flower bed, observe them for ten days. अभी ये जो वीट होता है और कॉटन होता है, कॉटन का भी प्लांट होता है और वीट का भी प्लांट होता है, दोनों को आपको ग्रो करना है। ओके, एक पीस ऑफ पेपर में लेना है और उसके बाद उसको पोट और फ्लावर बोर्ड में बो कर देना है। उसके बाद टेन डेज के बाद उसको ऑब्जर्व करना है। ये छोटी सी एक्टिविटी है, अगर आप करना चाहो तो आपको करनी है। ओके, यहाँ पे हमारा जो चैप्टर है डेवलपमेंटल जर्नी ऑफ सीड वो फिनिश होता है। आई होप कि आपको बड़ा मज़ा आया होगा और आपको लर्न करने में भी आपको समझ में भी आया होगा। तो आप ये जो एक्टिविटी है और क्वेश्चन आंसर है वो आपको अच्छे से कंप्लीट कर लेने हैं और समझ लेना है। इसमें बहुत सारे ऐसे एक्सपेरिमेंट्स हैं जो आप घर पे भी कर सकते होगे। सो नेक्स्ट वीडियो से हम नेक्स्ट चैप्टर लर्न करेंगे। वंदे मातरम।